Hello guys and welcome back to my YouTube channel. आज मैं आपको फिर से एक ट्रैप के बारे में बताने वाला हूँ। इससे पहले मैंने एक लोअर लो ट्रैप के ऊपर वीडियो बनाई थी, किस तरह से बैंक निफ्टी में ये लोअर लो ट्रैप बनाकर आज भी सेम वैसा ही हुआ है। अगर आप देखोगे तो ये देखिए यहाँ पर एक लोअर लो ट्रैप भी बनाया था, तो उस वीडियो में आप अगर देखोगे तो आपको समझ जाएगा किस तरह से साइकोलॉजी होती है। तो आज मैं आपको Day High ट्रैप के बारे में बताने वाला हूँ। तो आपने बहुत बार सुना होगा कि दिन का हाई ब्रेक होता है तो अच्छा मोमेंटम होता है, दिन का लो ब्रेक होता है तो अच्छा मोमेंटम होता है, लेकिन असलियत में ये सिर्फ ये सिर्फ एक बोलने की बातें हैं, ऐसा कुछ होता नहीं है। सिर्फ सिंपल चीज़ें काम करती है स्टॉक मार्केट में, सपोर्ट रेजिस्टेंस ये अगर आपके पास है तब अगर Day High भी ब्रेक हो, हो जाए तो वहाँ से भी रिवर्स हो सकता है। अभी अगर आज आप यहाँ पर देखेंगे तो किस तरह से यहाँ पर ये देखिए, ये था आज दिन का हाई और इसको ब्रेक करके कितने सारे लोगों को यहाँ पर इन मतलब एंटर करने पर उसने मजबूर किया बैंक निफ्टी ने। रिटेलर्स जिनको इमोशन कंट्रोल नहीं है वो लोग यहाँ पर जंप कर देते हैं। असलियत में ये बस एक रीटेस्ट था। अब किस चीज़ का रीटेस्ट था देखिए, उसके लिए आपको एक्सपीरियंस लगता है किस तरह से एनालिसिस करना है। अगर आप मेरा telegram चैनल ज्वाइन करोगे, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, उसमें मैंने आज एक सेटअप डाला हुआ था जो था राइजिंग वेज का। तो अगर आप राइजिंग वेज पैटर्न के हिसाब से अगर देखोगे तो इस तरह का पैटर्न यहाँ पर बन रहा था। ओके, और इस पैटर्न के हिसाब से क्या है, ये एक रीटेस्ट था बस। यहाँ पर मार्केट आज खुला था 22 मार्च को, नीचे ब्रेक हुआ, रीटेस्ट किया और फिर अब कंटिन्यू कर रहा है। तो इस तरह से आपको बेसिक चीज़ें, पहली बात तो बेसिक चीज़ों को फोकस में रखना है। यही लाइंस ये देखिए, यहाँ पर रिजेक्शन आया था, यहाँ पर रिजेक्शन, यहाँ पर रिजेक्शन, फिर इसको नीचे वाले को आपको मैं वन मिनट में बता देता हूँ किस तरह से सपोर्ट ले रहा था। ये देखिए यहाँ पर सपोर्ट लिया, सपोर्ट सपोर्ट, ये देखिए फिर यहाँ पे थोड़ा सा नज़दीक आके पुल बैक देखिए ब्रेक किया और फिर ऊपर जाके इसने रिटेस्ट करके फिर कंटिन्यू किया है इसने। तो इस तरह से ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। ऐसा नहीं कि कोई भी बोल रहा है कि हाई ब्रेक होगा तो ले लो, लो ब्रेक होगा तो ले लो, इतना ईजी नहीं होता है। ऐसे अगर होता तो हर कोई मतलब ट्रेडर बन चुका होता। ओके, अब ये तो था एक रीज़न कि यहाँ पर आपको Day High पे मतलब नहीं लेना, ये ट्रैप हो गया आपका। अब सेकंड चीज़ आपको यहाँ पर क्या दिख रही है, ये देखिए क्लियरली ये एक रेजिस्टेंस जोन है, ये एक सप्लाई जोन बन चुका है। तो इस टाइप से बेसिक चीज़ों को अगर आप देखोगे तो देखिए ये सप्लाई जोन था, फिर ऊपर गया था, यहाँ पे होल्ड कर रहा था, मतलब यहाँ पे सस्टेन करने की कोशिश कर रहा था, और फिर से अगर आप देखोगे तो इसने क्या किया, ब्रेक कर दिया। अब ब्रेक करने के बाद ये क्या बन जाएगा, फिर से एक रेजिस्टेंस जोन बन जाएगा। तो यहाँ पर आपको सेल करना चाहिए। तो यहाँ पर जो बड़े प्लेयर्स एक्सपीरियंस ट्रेडर होते हैं वो लोग यहाँ पर सेल करते हैं, लेकिन जो रिटेलर्स होते हैं जिनको इमोशन कंट्रोल नहीं होता, यही चीज़ें सीखनी होती है। ओके, इस टाइप से आपको कोई सिखाएगा नहीं साइकोलॉजी और क्या चीज़ें होती है। अगर आप लाइव लर्निंग में इंटरेस्टेड हो, मैं one on one single student को पढ़ाता हूँ लाइव वीडियो कॉल्स पर, जूम कॉल्स पर, तो आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हो, कोर्स डिटेल्स और कंटेंट्स मैं आपको वहाँ पर भेज दूंगा। अगर आप जेन्युइनली इंटरेस्टेड हो तो आप एनरोल कर सकते हो। बिल्कुल ही कम फीस में ये मैं कर रहा हूँ। आप अगर देखोगे बाकी कोर्सेज की फ़ीस और मैं जो लाइव टीचिंग देता हूँ, जो वैल्यू आपको मिलती है, उसके कंपैरिजन में फ़ीस कुछ भी नहीं है। तो बाकी तो यूट्यूब में सब कुछ फ्री में अवेलेबल होता है, आपको अगर सीखने की इच्छा है तो आप बिल्कुल सीख सकते हो। तो अभी मैं यहाँ पर बात करता हूँ कि Day High Trap क्या होता है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो Day High, Day High पे क्या करता है, पहले ऊपर जाता है, ब्रेक करने के मतलब ब्रेक किए जैसा दिखाता है, यहाँ पर एंटर करते हैं लोग, कैंडल क्लोज होने का वेट नहीं करते और फिर से वो रिवर्स हो जाता है। Same with day low trap. Okay, ये देखिए यहाँ पर ये लो था, ये नीचे आया, ऊपर गया। अब फिर से क्या किया इसने, Day low ब्रेक किया। ये देखिए ये डे लो था यहाँ पे समवेयर अराउंड यहाँ पर, और फिर से अब ये क्या कर रहा है, ऊपर ऊपर जाएगा। तो इस टाइप से, इस टाइप के ट्रैप्स में आपको आना नहीं है बिल्कुल भी। आपके ट्रेड कहाँ पे प्लेस होने चाहिए, यहाँ पर आपका सेल का ट्रेड प्लेस होना चाहिए, और यहाँ पर जो है लोअर लो ट्रैप के हिसाब से, उस सेटअप के हिसाब से यहाँ पर मैंने सेटअप्स दिया है आपको क्लियरली। यहाँ पर अगर आप देखोगे लोअर लो ट्रैप, ये देखिए ये इस वीडियो में सेटअप दिया हुआ है किस तरह से क्या साइकोलॉजी होती है, आपको ट्रेड करना है। तो ट्रेडिंग इसी तरह से होती है। देखिए आप खुद को क्वेश्चन पूछ लीजिए कि कहाँ पर, ये देखिए अगर यहाँ से रिवर्स हो तो यहाँ से रिवर्स क्यों हो रहा है, इस टाइप का क्वेश्चन पूछिए। पास्ट में एनालिसिस कीजिए कि ये प्रीवियस सप्लाई जोन था, ये यहाँ पे सपोर्ट बना, इसको ब्रेक किया तो ये रिटेस्ट करेगा। अब लोअर लो ट्रैप, यहाँ पर यहाँ से रिवर्स क्यों होगा, अगर यहाँ से रिवर्स हो रहा है तो यहाँ पर कौन से बायर्स आ रहे हैं, इसको अगर आप पास्ट में जाओगे तो ये देखिए ये भी एक सपोर्ट जोन है। ये देखिए ये रेजिस्टेंस ले रहा था, ये रेजिस्टेंस ले रहा था, फाइनली ब्रेक किया सपोर्ट और ये सपोर्ट। इतना सिंपल यहाँ पर एनालिसिस होता है, लेकिन आप लोग उसको कॉम्प्लिकेट करना चाहते हो। कोई आपको बोल देता है इंडिकेटर यूज़ कर लो, ये यूज़ कर लो, वो कर लो, तो वो लोग इंडिकेटर यूज़ करके क्या कर रहे हैं, मतलब कितने पैसे कमा रहे हैं, उनको बताने बोली, बोल दीजिए। मैंने तो अपनी विन रेट कंसिस्टेंसी बता रखी है, जब भी मैं आप ट्रेड लेता हूँ तो ये देखिए इसमें है जितने भी मैंने फरवरी मंथ का बताया था, मार्च मंथ का भी आपको बता दूंगा मैं, तो वो कोई इशू नहीं है। विन रेट और कंसिस्टेंसी मैटर करता है। देखिए एक लाख रुपए एक दिन में कोई भी बना सकता है। देखिए एक लाख जो लोग प्रॉफिट बताते हैं उनका सीक्रेट मैं आपको बताता हूँ। एक लाख अगर क्वांटिटी होगी ऑलरेडी तो एक पॉइंट अगर वो लोग कैप्चर करेंगे तो भी एक लाख रुपए इजीली बन जाएगा। तो हमको इस टाइप के प्रॉफिट पर फोकस नहीं कर रहा है करना। जो इंसान कंसिस्टेंटली अगर हज़ार रुपये भी कमाता है, सौ दिन अगर कोई इंसान कंसिस्टेंटली हज़ार रुपये बना के फिर अगर एक लाख रुपए कमा रहा है, उस टाइप के प्रॉफिट्स पर आप फोकस कीजिए। कंसिस्टेंटली जो प्रॉफिटेबल है उसी पर फोकस कीजिए और आपको खुद को भी कंसिस्टेंसी पर फोकस करना है। एक दिन में एक लाख कमा लेंगे, एक दिन में दो लाख कमा लेंगे, फिर बाकी दिन में आप दस दस हज़ार करके वो गवा भी दोगे। इस टाइप से होती है वो वाले प्रॉफिट्स की जर्नी। तो आपको क्या फोकस करना है कि डेली रिस्क रिवॉर्ड के हिसाब से आपको कैप्चर करना है वन आ, मतलब फॉर एग्जांपल ट्वेंटी पॉइंट्स अगर आप रिस्क लेते हो फोर्टी फोर्टी फाइव पॉइंट्स भी अगर आप डेली कैप्चर करोगे, डेली इसको किस तरह से करना है उसके ऊपर आप फोकस कीजिए, बिन काम की चीज़ों पर फोकस मत कीजिए। मैं अपनी तरफ से पूरे साइकोलॉजी पॉइंट्स जो भी आपको बताता रहता हूँ। आज भी इस टाइम के डे Day High में बहुत लोग ट्रैप हुए होंगे, तभी यहाँ पे तुरंत ही सेलिंग प्रेशर आ गया है, क्योंकि लोगों के एस एल हिट होते हैं। ओके, आप लोगों के एस एल के बिना यहाँ पे फ्रेश मोमेंटम नहीं हो सकता। ये आपका एस एल प्लस थोड़े बहुत सेलर्स जो स्मार्ट सेलर्स या ट्रेडर्स होते हैं उनके वजह से इतना मोमेंटम आता है। तो ये चीज़ें आपको समझनी पड़ेगी, बायर सेलर की साइकोलॉजी समझिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप सिर्फ टेक्निकल्स देखोगे उसमें भी आप पूरी तरह से देख नहीं रहे हो, मतलब मैं गारंटी के साथ बोल सकता हूँ कि इस टाइप का वेज पैटर्न किसी ने भी आज ढूंढा नहीं होगा। लेकिन अगर आप मेरा TELEGRAM चैनल देखोगे तो नौ मतलब नौ बजे से पहले ही मैंने ये वाला सेटअप ऑलरेडी पोस्ट कर दिया था और खुलते ही मार्केट इतना अच्छा फॉल दिया, रीटेस्ट किया और अब फिर से इस टाइप का कंटिन्यू हो सकता है। तो इतना इजी होता है ट्रेडिंग, लेकिन उसको कॉम्प्लिकेट मत कीजिए। जो भी आपको बोल रहा है इंडिकेटर यूज़ कीजिए, कॉम्प्लिकेट कीजिए, एल्गो ट्रेडिंग कीजिए। इस टाइप से अगर होता तो वो लोग आपको ये चीज़ें बताते नहीं, सिंपली बात है। तो आप प्राइस एक्शन को फॉलो कीजिए। ये मैंने कुछ मतलब ये मेरी इन्वेंशन नहीं है, ये सिर्फ एक प्राइस एक्शन है जो मार्केट में होता है, उसी को ध्यान से एनालिसिस कीजिए और फिर अपने ट्रेड्स को लीजिए। तो आई होप आपने Day High और Day low Trap को किस तरह से अवॉइड करना है पास्ट में देख लीजिए। पास्ट एनालिसिस को हमेशा अपने साथ रखिए। अब देखिए यहाँ पर मार्केट ओपन होते ही इतना नीचे गिर गया, तो ऐसा ज़रूरी है क्या अगर इस लेवल को ब्रेक करने के बाद कंटिन्यू ऊपर जाएगा? इस लेवल पे जिन्होंने सेल किया था इतना, अगर इस लेवल में पावर है, सेलिंग का प्रेशर है इस लेवल पर, तो यहाँ पर आएगा तो फिर से सेल ही होगा और ऑब्वियस सी बात है। ये इतना क्लियरली आपको लॉजिक मतलब समझना चाहिए। अगर ओपन होती ही फ्लैट ओपन हुआ इस कैंडल में, इतनी बड़ी रेड कैंडल बनाया है, तो वापस से उस लेवल पर आएगा तो फिर से सेल ऑफ ही आएगा, सिंपल सी बात है। तो क्या मतलब ये सेलर्स क्या पागल है क्या जो यहाँ पर सेल करेंगे तो फिर से डिफेंड नहीं करेंगे इसको? ये सिर्फ आपको ट्रैप करने के लिए होता है, यही मैं आपको बताना चाहता था। तो अब यहाँ पे रीज़न क्या थे यहाँ पे एंटर नहीं करने के, एक तो ये थे कि ये वाला जो सपोर्ट ट्रेंड लाइन थी उसको रीटेस्ट था, प्लस ये प्रीवियस रेजिस्टेंस लेवल इसको ब्रेक करेगा तो फिर से इसको रेजिस्टेंस आएगा इस लेवल से, और यहाँ पर ओपन होते ही सेल ऑफ आया, मतलब ये लेवल में सेलर्स ऑलरेडी एक्टिव है। इतनी सिंपल सी बात थी। तो आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। नहीं समझा तो एक बार फिर से आप वीडियो देखिए, मेरे सभी वीडियोस अगर आप देखोगे इस टाइप के साइकोलॉजी आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगी। मेरे ट्रेड्स के लॉजिक भी मैं आपको बताता रहता हूँ, तो वो भी आप देख लेना, आपको बहुत ज़्यादा लर्निंग मिल जाएगी कि किस तरह से कोई ट्रेड लेता है। तो thank you for watching this video guys, see you in the next video, thank you.